हाय फ्रेंड्स मैं ये एक्सेल में ये वीडियो में एक्सेल कैसे यूज़ करना है करके बताना चाहता हूँ। पहले एक न्यू एक्सेल खोलना पड़ेगा, उसके बाद में खोलने के बाद में एक मिनट, अभी अभी वो खुल गया, उसके बाद में थोड़ा सा जूम कर लेंगे। आ, अभी अभी वेरी बेक्स बेसिक्स एक्सेल में आ, जो टॉपिक है उसके मैं बताना चाहता हूँ। मुझे थोड़ा थोड़ा हिंदी मालूम है, अगर कुछ गलती है तो माफ़ कीजिए मुझे। मैं तमिलनाडु से तमिलनाडु से हिंदी सीख के बात कर रहा हूँ, अगर गलती है तो माफ़ कीजिए मुझे। अभी ये टॉपिक्स में आ, बोलना चाहता हूँ। अभी पहले कॉलम और row and then insert column और उसके बाद में इंसर्ट सॉरी डिलीट हाँ सॉरी इंसर्ट रो उसके बाद में डिलीट कॉलम डिलीट कॉलम उसके बाद में डिलीट रो डिलीट रो मतलब अभी सेल्स है, सेल्स उसके बाद में हाइड हाइड और अनहाइड फिर ऐड टू सेल वैल्यूज़ मतलब दो सेल की वैल्यूज़ है उसको दोनों मिला मिला के वैल्यू लेना है। ठीक है, अभी कॉपी कॉपी एंड पेस्ट और आपके एकदम आखिरी में कट एंड पेस्ट है। ठीक है दोस्तों, अभी पहले अभी अभी वन टू थ्री अभी बारह पूरा टॉपिक्स है, इसको देखेंगे हम। पहले कॉलम मतलब क्या है? कॉलम मतलब अल्फ़ाबेट्स में A B C D E F पूरा पूरा अल्फ़ाबेट्स है, ये पूरा बोलते हैं इसको कॉलम बोलते हैं इसको। आ, एकदम आ, अभी ए एक्स है, ए डब्ल्यू है, पूरा मतलब सभी कॉलम होता है। एकदम आखिरी में एक्स एफ डी होता है। ये एक्सेल 2016 में, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का 2016 में। आ, और और रेफरेंस के लिए उसको लिख लेता हूँ मैं एक्स एफ डी करके। उसके बाद में रो देखेंगे। रो मतलब क्या होता है? रो मतलब one two three four five six seven, ये पूरा रो रोज होता है। रोज़ में ये entire horizontal line is rows होता है एंड वर्टिकल लाइन पूरा कॉलम होता है। सो, अभी ten lakhs forty eight thousand कुछ है, ये पूरा है रोज़ होता है। अभी ten lakhs forty eight thousand five seven six इतना रोज़ ये एक्सेल में उपलब्ध है। उसके बाद में डिलीट कॉलम देखेंगे हम। अभी ये डिलीट कॉलम मतलब क्या होता है, ये राइट क्लिक करके उसको डिलीट कॉलम करके ऑप्शन रहेगा, उसमें क्लिक करेंगे तो ये एंटायर सेल सॉरी ये इंसर्ट कॉलम है और ये इंसर्ट है, इंसर्ट हो जाएगा, एडिशनली एक लाइन इंसर्ट हो जाएगा। अभी insert row, insert entire row अभी नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद में अभी डिलीट कॉलम है, अभी डिलीट हो गया। अभी फिर से डिलीट रो होता है, अभी भी अभी एक लाइन पूरा डिलीट हो गया। इसके बाद में हम देखेंगे सेल्स है। सेल्स एकदम वेरी इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसको सभी सभी चीज़ें सभी सेल्स होता है। मतलब अभी सी थ्री शेडो पार्ट है ना, वो सेल्स होता है, वो सेल की सी थ्री होता है। ऊपर सी है और रो में थ्री है, कॉलम में सी है, इसको सी थ्री बोलते हैं। अभी दूसरे एक सेल देखेंगे एफ सेवन, अभी सेल में सेवन है, सॉरी एफ है और रो में सेवन है, इसको एफ सेवन सेल बोलते हैं इसको। एकदम बेसिक चीज़ है, लेकिन कोई इसके बारे में नहीं बोलता है।
एकदम बेसिक में बोल रहा हूँ मैं। अभी इसके बाद में ये सेल की उसकी ऐड टू सेल्स होता है। ये मतलब दो सेल की मिला के और एक दूसरे सेल में डालने का काम है। मतलब क्या है ये अभी अभी ये सी नाइन और डी नाइन दोनों सेल अभी येलो कलर क्या है, पीला कलर, ये पीला कलर सी नाइन और उसके बाद में प्लस डालने के बाद में डी नाइन, डी और नाइन ये दोनों, सॉरी डी एट डाल दिए, डी नाइन ये एंटर करेंगे तो अभी अब जो सी नाइन और डी नाइन में डालेंगे तो वो दोनों मिला के ई नाइन में दिखाएगा। ये बस ये ऐड टू सेल्स वैल्यूज होता है। हाइड, हाइड मतलब क्या है, एक सेल में जो भी रहेगा पूरा हाइड हो जाता है, कैब हो जाता है। अभी उसके बाद में उसको वापस लेने के लिए और फिर से अनहाइड करना पड़ेगा, अब फिर वो जा आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद में कॉपी एंड पेस्ट के बारे में बोलेंगे दोस्तों। फिर कॉपी मतलब कॉपी सभी मतलब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में होता है, जैसे ये एक्सेल में भी एक सेल से दूसरे सेल के कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हैं। जैसे कट एंड पेस्ट है वो वर्ड में करते, जैसे है कट करके दूसरे सेल में पेस्ट करेंगे तो वो पुराना सेल की वैल्यू वहाँ से निकल के दूसरे सेल में आ जाता है। उसके बाद में हम देखेंगे कॉपी एंड पेस्ट के शॉर्टकट्स क्या है क्या है करके। कॉपी कंट्रोल सी होता है, उसके बाद में कंट्रोल we करके पेस्ट करना पड़ेगा। अभी कंट्रोल अब वी करेंगे तो और फिर से पेस्ट हो जाता है। इसके शॉर्टकट्स होता है control C and control V होता है। और उसके बाद में कट एंड पेस्ट, इसकी शॉर्टकट है कंट्रोल एक्स है एंड उसके बाद में कंट्रोल we करना पड़ेगा। ओके, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, शुक्रिया।